कम प्रोसेसिंग टाइम में डिसीजन सक्सेस रेट ऑलमोस्ट 99% है। अभी बहुत सारे एप्लीकेंट को कंफ्यूजन रहती है कितने funds वो स्पाउस ओपन वर्क परमिट में शो करें और 300 के करीब स्पाउस ओपन वर्क परमिट पिछले पाँच मंथ में हम लगवा चुके हैं। साल 2023 का स्पाउस ओपन वर्क परमिट का ट्रेंड बहुत अच्छा है, यानी बहुत कम प्रोसेसिंग टाइम में डिसीजन सक्सेस रेट ऑलमोस्ट 99% है। पिछले पाँच महीने में GEE इमिग्रेशन ने एक भी स्पाउस ओपन वर्क परमिट की रिफ्यूजल फेस नहीं की और 300 के करीब स्पाउस ओपन वर्क परमिट पिछले पाँच मंथ में हम लगवा चुके हैं। सो बहुत बहुत मुबारकबाद सभी एप्लीकेंट को। आज जिस एप्लीकेंट के बारे में हम बात करेंगे उनका नाम दीप सिंह है और वो विलेज रायपुर तहसील सरदूलगढ़ के रहने वाले हैं। अभी इनकी क्वालिफिकेशन की बात करें तो इन्होंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का डिप्लोमा साल 2013 में कंप्लीट किया। उसके बाद एक्सपीरियंस है एज ए असिस्टेंट लाइनमैन जो कि पंजाब स्टेट पावर कॉरपोरेशन में काम कर रहे हैं, जो कि 2020 से टिल डेट तक। अभी बहुत सारे एप्लीकेंट को कंफ्यूजन रहती है कितने funds वो स्पाउस ओपन वर्क परमिट में शो करें। दीप सिंह ने टोटल पाँच लाख चौतालीस हजार के करीब फंड्स शो किए थे। इनकी मैरिज डेट सताईस नवंबर 2022, एप्लीकेंट की डेट ऑफ बर्थ 92, इनके स्पाउस का 96, स्पाउस इनका वर्क परमिट पे है, यानी फोर ईयर का एज गैप है एंड एजुकेशन गैप नाइन ईयर का है। उसके बाद इनकी एप्लीकेशन उनतीस तीन दो हज़ार तेईस को सबमिट होती है और मेडिकल पाँच चार दो हज़ार तेईस को, बायोमेट्रिक पाँच चार दो हज़ार तेईस को, सोलह पाँच दो हज़ार तेईस को, फोर्टी सिक्स डे में दीप सिंह को उनका स्पाउस ओपन वर्क परमिट मिलता है। बहुत बहुत मुबारकबाद सभी एप्लीकेंट को जिन्होंने पिछले मंथ में अपने spouse open work permit receive किए हुए। बहुत अच्छा ट्रेंड है स्पाउस ओपन वर्क परमिट का। अभी भी बहुत सारे ऐसे एप्लीकेंट हैं वो कभी कहीं ना कहीं अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। उनके स्पाउस समर 2023 यानी मई 2023 इनटेक के लिए कनाडा ट्रैवल कर चुके हैं, अपनी क्लासेस भी स्टार्ट कर चुके हैं, बट अभी भी वो डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करने में या कहीं ना कहीं ये वेट कर रहे हैं कि कब हमें अपना स्पाउस ओपन वर्क परमिट अप्लाई करना चाहिए। इससे अच्छा टाइम जब से स्पाउस ओपन वर्क परमिट की क्लास ओपन हुई है, जब से ज़्यादातर Indian as a spouse open work permit पे जाने लगे हैं, उससे अच्छा टाइम आज तक नहीं हमने देखा, क्योंकि इतना अच्छा सक्सेस रेट नहीं देखा। बहुत सारे एप्लीकेंट funds को लेके कंफ्यूजन में रहते हैं, कितने funds, कोई बोलता है पाँच लाख, कोई बोलता है छः लाख, कोई बोलता है सात लाख, कोई दस लाख। जरूरी नहीं है funds आप ज़्यादा ही शो करोगे तभी आपका वीज़ा या आपका सक्सेस रेट ज़्यादा होगा। जितनी आपकी इनकम है, जितनी आईटीआर में आप इनकम शो कर रहे हो, या तो उससे एक लाख ज़्यादा या एक लाख कम भी आप अपने फंड शो कर सकते हो। सबसे ज़रूरी जो funds में चाहिए वो है bank statement. जितनी स्ट्रांग आपकी bank statement होगी, जितना अच्छा आपका लेन देन होगा, चांसेस ऑफ वीज़ा उतने ही हाई होंगे। अभी यही नहीं कि हम एक ही अकाउंट लगा सकते हैं उसी की bank statement होनी चाहिए, नहीं, इवन आप तीन से चार अकाउंट भी शेयर कर सकते हो। जिस अकाउंट की स्टेटमेंट आप लगा रहे हो, चाहे एक लाख तक का बैलेंस उसमें हो, बाकी आप या तो एफडीआर शो कर सकते हैं या बैलेंस सर्टिफिकेट लगा सकते हैं, बट जिस अकाउंट की स्टेटमेंट ला रहे हैं उसमें कोई भी रिसेंट लार्ज डिपॉजिट नहीं होने चाहिए। इन केस है तो उनका उसका सोर्स आपको एप्लीकेशन में देना पड़ेगा, एक्सप्लेनेशन अपने कवरिंग लेटर में आपको देनी पड़ेगी। Otherwise spouse open work permit one of the best way है Canada as a work permit पे जाने का, जिसका सक्सेस रेट और प्रोसेसिंग टाइम दोनों ही बहुत कमाल के हैं। सो अगर आपका भी स्पाउस मई 2023 इंटेक के लिए कनाडा ट्रैवल कर चुका है, बिना कोई समय गवाए आप अपना spouse open work permit apply करो, ताकि आने वाले एक डेढ़ महीने में आप अपना वीज़ा हासिल कर सको। धन्यवाद।